हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है जिंदल स्टील एंड पावर की तरफ से बम्पर भर्ती का बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ये एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन निकाला गया है, जिसके अंदर किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा। तो आप में से किसी भी बच्चे को टेंशन नहीं लेनी कि फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल फ्रेशर एलिजिबल हैं। और ये वैकेंसी आपका एक परमानेंट Job के लिए निकाला गया है, मतलब कि कंपनी आपको कभी भी नहीं निकालेगी Job से, परमानेंट बेस पे काम करेंगे, ऑन रोल के बेस पे आपका सैलरी रहेगा, बढ़िया सैलरी के साथ Job लेके आया हूँ। एंड ये वैकेंसी ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट के लिए रहेगी, जहां पे मेल फीमेल दोनों टाइप के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब बात की जाए कि अगर आपने आईटीआई कर रखा है किसी भी ट्रेड में, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है किसी भी ब्रांच में, अगर आपने बी बीटेक कर रखा है किसी भी ब्रांच में, आप इसको बड़े आराम से अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल ग्रेजुएशन कर रखा है बीए बीकॉम बीएससी तो भी आप एलिजिबल हैं। और आपके जो पद रहेंगे, टेक्नीशियन के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी, जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी, सुपरवाइजर के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी, ऑपरेटर के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी, साइट इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी रहेगी, और भी बहुत सारे पद आपको देखने को मिलेंगे। सेफ्टी इंजीनियर के पदों के लिए भी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। सिलेक्शन प्रोसेस जो आपका रहेगा, पहले आपका ऑनलाइन असेसमेंट रहेगा जो कि आप घर बैठे देंगे। असेसमेंट अगर क्लियर हो जाता है तो आपका एचआर राउंड यहाँ पे होगा। अगर एचआर राउंड आपका क्लियर हो जाता है तो आपको ज्वाइनिंग यहाँ पे मिल जाएगी। बस इस, बस एक छोटा सा मेडिकल एग्जाम होगा जिसको आप बड़े आराम से दे सकते हैं, जिसमें आपका वेट और हाइट पूछा जाएगा। अब यहाँ पे अप्लाई का प्रोसेस क्या रहेगा आगे आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है। और 900 प्लस लाइक का मात्र हमने टारगेट रखा है। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके बता देना। फायदा आपको ये मिलेगा कि मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूंगा। बताना क्या है कि आपकी ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो कि एक्सपीरियंस होल्डर हो, और कौन सी लोकेशन में Job को सर्च कर रहे हो। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है कनेक्ट विथ मी का। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने टैब ओपन हो जाएगा और आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस आइकन पे क्लिक करके आप हमसे ज्वाइन हो सकते हैं, बात कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम कर रहे हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ पे लिंक्डइन पे, जहाँ पे इन्होंने Job वैकेंसी डाला है और ये वैकेंसी डाला गया है यहाँ पे हेमंत के द्वारा, जो कि यहाँ पे एचआर मैनेजर आपको देखने को मिल जाते हैं Jindal steel and power limited के। इन्होंने चार दिन पहले Job वैकेंसी डाला है और ये हायरिंग कर रहे हैं यहाँ पे जेएसपी के अंदर, जिंदल स्टील एंड पावर के अंदर ये हायरिंग अभी कर रहे हैं। और यहाँ पे इन्होंने डायरेक्टली अप्लाई लिंक प्रोवाइड करवा रखा है। आपको यहाँ पे अप्लाई करने के लिए ये जो अप्लाई लिंक दे रखा है इस पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। मैंने आपको इनकी पोस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये टैब ओपन हो जाएगा और आपको इस पर क्लिक करना है। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमको लिंक्डइन पे, टेलीग्राम पे, आपका व्हाट्सएप चैनल पे फॉलो नहीं कर रखा है तो फॉलो कर लेना, क्योंकि मैं वहाँ पे भी Job अपडेट देता रहता हूँ। क्योंकि यूट्यूब पे सारी Jobs अपडेट का अपडेट देना पॉसिबल नहीं रहता, तो आप मुझको अदर प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं, उससे आपको बहुत ज़्यादा Job अपडेट मिलेगी और आप हर वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे आपके सामने एक ये टैब ओपन हो जाएगा जो कि आपको अभी स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। एंड यहाँ पे आपका जिंदल स्टील एंड पावर का एप्लीकेशन फॉर Job के लिए यहाँ पे निकाल दिया है और ये आपका Job लोकेशन रायगढ़ का रहेगा। तो यहाँ पे आपको रायगढ़ रीलोकेट होना पड़ेगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप रीलोकेट हो सकते हैं तो ही इसको अप्लाई करिएगा, अन्यथा आप इसको अप्लाई मत करना अगर आप रीलोकेट नहीं हो सकते। अब यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है, सबसे पहली बात जहाँ पे स्टार मार्क दे रखा है वो आपका मैंडेटरी है, उसको आपको फिल करना पड़ेगा। जैसे कि आपका ईमेल है तो ईमेल आपको डालना पड़ेगा और यहाँ पे आपको अपना एक्टिव ईमेल आईडी डालना है। जो ईमेल आईडी आपके रिज्यूमे में, आपके यहाँ पे CV के अंदर मेंशन है, आपने वहाँ पे डाल रखा है, वही ईमेल आईडी यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद आता है यहाँ पे अपलोड योर रिज्यूम, तो यहाँ पे आपको अपने रिज्यूम को अपलोड करना पड़ेगा। और मैं आपको पहले बता देता हूँ, यहाँ पे मैंने रिज्यूम अपलोड करके चेक कर रखा है कि अगर आपने दो एम बी से ज़्यादा का रिज्यूम यहाँ पे अपलोड किया, उसकी फाइल साइज दो एम बी से ज़्यादा की हुई तो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। तो आपको दो एम बी से कम साइज का आपको रिज्यूमे अपलोड करना पड़ेगा। पचास के बी से लेके दो एम बी से दो एम बी के बीच में आपके रिज्यूम का फाइल साइज होना चाहिए, जो कि आपका डॉक की फॉर्मेट में हो सकता है, डॉक्स की फॉर्मेट में हो सकता है और पीडीएफ की फॉर्मेट में हो सकता है। तो ये तीन फॉर्मेट चलेंगे। अब आता है यहाँ पे Job एप्लीकेशन नंबर, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो ओ टू प्लांट आपका आ जाएगा। उसके बाद आता है यहाँ पे आपका नाम।
तो यहाँ पे आपको अपना नाम यहाँ पे डालना पड़ेगा। आपका जो भी नाम है, जो बच्चा यहाँ पे अप्लाई कर रहा है, आप जिसके लिए भी अप्लाई कर रहे हैं उनका नाम यहाँ पे आप डाल सकते हैं। उसके बाद आता है यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे आपको अपने एक्टिव मोबाइल नंबर डालना है। तो जो भी मोबाइल नंबर आपके रिज्यूमे में, आपके CV के अंदर मेंशन है, वही मोबाइल नंबर आपको डालना है। अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर में आप किसी का भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास कोई दूसरा सिम कार्ड है, आपके मम्मी पापा भाई बहन किसी का भी आप यहाँ पे अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर में डाल सकते हैं। उसके बाद आता है ईमेल आईडी, तो ईमेल आईडी आपको डाल देनी है। उसके बाद आता है यहाँ पे हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, तो आपका जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है, जैसे कि यहाँ पे दे रखा है, अगर आपने आईटी कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, बी ए बी एस सी कर रखा है, या फिर जो भी आपका क्वालिफिकेशन है, बी कॉम है, बी बी ए, बी सी है, सी ए सी एम है, एम एस सी है, एम एम टेक है, एम ए है, एम कॉम है, एम बी है, पी जी डी एम का कोर्स है, या फिर आपने यहाँ पे एम सी कर रखा है, कोई अदर कर रखा है, जो भी आपने कर रखा है उसको आप सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि अगर आपने आई टी आई किया है तो उस पर इस पर टिक करेंगे, डिप्लोमा कर रखा है तो सेकंड नंबर पे, बी बी टेक कर रखा है तो इस पर। मैं आपको बी बी टेक वालों के लिए अप्लाई करके दिखा देता हूँ। अब आता है कि भाई ब्रांच कौन सी है, तो आपकी जो भी ब्रांच है, अब यहाँ पे सारी ब्रांच एलिजिबल हैं, तो जो भी आपकी ब्रांच है, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, जो भी ब्रांच है उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे उन्होंने मेंशन भी कर रखा है कि आपकी ब्रांच अगर सिविल है, मैकेनिकल है, सीएनसी ऑपरेटर हो या फिर ड्राफ्टमैन हो, कुछ भी हो, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं इलेक्ट्रिकल ब्रांच को सिलेक्ट कर लेता हूँ for example. Passing out year कौन सा है, तो आप अपने पासिंग आउट ईयर को मेंशन कर सकते हैं। स्टडी मोड कौन सा है, तो जिन बच जो कैंडिडेट यहाँ पे पार्ट टाइम कर रखे हैं, जैसे कि जिन्होंने डिस्टेंस लर्निंग कर रखा है, वो यहाँ पे नॉट एलिजिबल है। डिस्टेंस लर्निंग क्या होता है कि आप रेगुलर नहीं हैं स्टूडेंट, तो आप अगर आपने डिस्टेंस लर्निंग कर रखा है तो आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते, या फिर पार्ट टाइम कर रखा है तो अप्लाई नहीं कर सकते। आपका जो भी डिग्री, डिप्लोमा या फिर आपने दसवीं कर रखा है, आईटी कर रखा है, वो आपका फुल टाइम होना ज़रूरी है, तो आपको यहीं पे टिक करना है, नीचे वाले पे टिक नहीं करना है। मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ, कर दिया तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आता है आपकी एज क्राइटेरिया, तो एज क्राइटेरिया यहाँ पे आपको डाल देना है। अब आता है कि फ्रेशर हो कि एक्सपीरियंस होल्डर हो, तो यहाँ पे अगर आप फ्रेशर हो आपको फ्रेशर डाल देना है। पहले हम इस फॉर्म को फटाफट फिल कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं डाल देता हूँ अपनी ईमेल आईडी। उसके बाद ईमेल आईडी को आपको फिल कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ईमेल आईडी को डालने के बाद आपको अपने नाम को यहाँ पे फिल कर देना है। जैसे कि मैं ईमेल आईडी डाल देता हूँ, रिज्यूम को आपको अपलोड कर देना है, ये सारी चीज़ आपको कर देनी है। आपको अपना नाम डाल देना है, मैं आपको डम्मी फिल करके दिखा रहा हूँ। मोबाइल नंबर आपको फिल कर देना है।
उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल होने के बाद अल्टरनेट मोबाइल नंबर आपको डाल देना है। जो भी आपका अल्टरनेट मोबाइल नंबर है, अल्टरनेट मोबाइल नंबर अगर आपके फिल हो हो जाते हैं तो उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जैसे ही अल्टरनेट मोबाइल नंबर आपके फिल हो जाते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे करना है, आपकी ईमेल आईडी डाल देनी है। ये सब कुछ आप इजीली फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करके जो भी नेक्स्ट प्रोसेस रहेगा उसको आपको फिल करके पूरा फॉर्म यहाँ पे सबमिट कर देना है। बहुत ही ईजी मेथड है और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब मैं आपको सिलेक्शन प्रोसेस इसका बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो आप ये जो गूगल फॉर्म है जो यहाँ पे दिया गया है कंपनी के द्वारा, आप उसको फिल करेंगे। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आपके गूगल फॉर्म एचआर के पास जाएंगे, एचआर वहाँ पे आपको डायरेक्टली जो आपने ईमेल आईडी डाला है उस पर असेसमेंट का लिंक भेजेगा। असेसमेंट का लिंक आपको आने के बाद आपको असेसमेंट लेना है। असेसमेंट अगर आपका हो जाता है, क्वालिफाई कर जाता है असेसमेंट, तो आपका एचआर राउंड रहेगा। एचआर राउंड आपका घर बैठे होगा, इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू होने के बाद अगर आपका वो भी क्लियर हो जाता है तो आपको ज्वाइनिंग हंड्रेड परसेंट मिलेगी। लेकिन अगर आपका एचआर राउंड क्लियर नहीं होता तो आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी। तो ये उसका पूरा प्रोसेस रहेगा और एक फुल टाइम Job आपको मिल जाएगी। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना और आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको Job की नीड है, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी Job आप सर्च कर रहे हैं। ऑल the very best, जय हिंद।